अक्सर दोस्तों आपके आसपास जादू की, भूत प्रेत की घटनाएं होती रहती हैं। लोग कहते हैं कि हमने भूतों को देखा है, लेकिन अगर आपसे पूछे क्या आपने भूतों को देखा है तो आपका जवाब यही होगा, मैंने तो भूत नहीं देखा, मैंने सुना है कि मेरे दादाजी को भूत दिखाई दिया, मेरे पड़ोसी को भूत दिखाई दिया। लेकिन ऐसा कोई एक शख्स नहीं मिलेगा जो कह देगा मैंने वास्तव में अपनी आंखों से देखा है। लोग यही कहते हैं कि मैंने सुना है कि भूत मिला था जंगल में, मैंने सुना है कि भूत बीड़ी पीता है, मैंने सुना है भूत के पैर टेढ़े रहते हैं। तरह तरह की घटनाएं लोग सुनते हैं और ये चीज़ आज की नहीं है, ये आदिकाल से ये अंधविश्वास चला आ रहा है। आज ज़माना कंप्यूटर का है, इंटरनेट का है, सोशल मीडिया है, एआई टेक्नोलॉजी है, लेकिन उसके बाद भी कुछ लोग हैं उनके भाई का भूत है। बचपन में जब बच्चे की परवरिश होती है उससे कहा जाता है बेटा बाहर मत जाओ, भूत आ जाएगा। वहीं से भूत का जन्म होता है। आज आपके सामने जो कहानी सुनाने वाले हैं वो भी एक सच्ची घटना पर आधारित है, जहां पर आप जानेंगे भूत के चक्कर में कैसे किसी जीव की जान जाती है और भूत के चक्कर में पढ़े लिखे लोग बेवकूफ़ बन जाते हैं, डर जाते हैं और उनकी लापरवाही से अपराध घट जाता है। कहानी पसंद आए तो वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। दोस्तों आज आपके सामने हम जो कहानी लेकर आए हैं वो कहानी आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, मानवता शर्मसार हो जाएगी और विश्वास के ऊपर से आपका विश्वास उठ जाएगा। नमस्कार दोस्तों, हमें आपके होस्ट Arvind Patel और स्वागत करते हैं। दोस्तों झारखंड का एक जिला है Palamu, Palamu का एक थाना है हुसैनाबाद। हुसैनाबाद के पास की यह कहानी है, जहां खेतों में सुबह चार बजे के आसपास दो किसान काम कर रहे होते हैं, आपस में बातचीत करते हैं। तभी उन्हें किसी की रोने की आवाज़ आती है। काफ़ी देर तक आवाज़ आती है, फिर रुक जाती है। तो एक किसान दूसरे किसान से पूछता है, क्या भाई तुमको भी आवाज़ सुनाई दे रही है? दूसरा कहता मैं नहीं सुन पाया। फिर एक अजीब सी आवाज़ आती है। पहले किसान सोचते हैं कि वहां जाके देखते हैं क्या बात है, शायद किसी को हमारे मदद की ज़रूरत है। लेकिन जब अजीब से आवाज़ें आती हैं तो दोनों किसान डर जाते हैं और उस जगह नहीं जाते। सोचते हैं शायद कोई भूत प्रेत होगा, कोई छलावा हो रहा है। अगर किसान वहां चले जाते तो शायद कोई अपराध होने से बच जाता। उस समय उस जंगल में अपराध हो रहा होता है और ये दोनों किसान डर जाते हैं। अब सुबह के समय होता है सात बजे के आसपास का। मनोज जो कि एक उसी गांव में रहता है, उसके दरवाजे में खट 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 की आवाज आती है। मनोज दरवाजा खोलता है, अचानक से उसके सामने भूत जैसी छवि आती है, बाल खुले होते हैं, शरीर नंगा होता, नग्न होता है। उसको देखकर डर जाता है, घर के अंदर भागता है। दोबारा लगातार आवाज आती है। वो अपने घर में सबको अलर्ट करता, कोई घर के बाहर नहीं निकलेगा, बाहर खतरा है, भूत है।
जब लगातार आवाज आती है तो मनोज खिड़की से झांक के देखता है कि एक महिला जैसी कोई आकृति दिखाई दे रही है, लेकिन शरीर में कोई वस्त्र नहीं है। उसके स्तन दिखाई दे रहे हैं, गुप्तांग सब कुछ दिखाई दे रहा है, बाल है उसके। फिर दरवाजा खोलते पड़ोसी लोग भी आ जाते खटखट की आवाज़ सुन के। जब पड़ोस की महिलाएं पास आके देखती है तो उसको पहचानते हैं कि ये पड़ोस की महिला है अनीता, लेकिन इसका ऐसा हुलिया कि कोई पहचान नहीं पा रहा। तो महिलाएं उसके शरीर में नग्न तन में उसके वस्त्र डाल देती हैं। अनीता की सास को बुलाया जाता है, उससे पूछा जाता है माजरा क्या है तुम्हारी बहू ऐसे ऐसे, वो भी परेशान। अनीता की सास पूछती है अनीता ये बताओ बेटी कहाँ पर है, यानी बच्चा कहाँ पर है। वो कहती है अनीता, जो कि भूत जैसी छवि होती है, वो कहती तुमने मेरी सिद्धियों को भंग कर दिया है, वरना मैं बच्चे को जिंदा कर लेती। और बार बार यही बात कहती है। अब सब लोग परेशान हो जाते भाई बात क्या है। और खासकर वहां पर झारखंड में तो भूत प्रेत में लोग ज़्यादा विश्वास करते हैं, अंधविश्वास में। कहीं से कोई पुलिस को फ़ोन कर देता है, पुलिस आती है, पूछताछ करती, जांच पड़ताल करती है। उन दोनों किसानों के बाद पता चल जाती है जब, तो उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। किसानों के साथ पुलिस उस जंगल में जाती है, जांच पड़ताल करती, देखती है पूरा जंगल की ज़मीन में तो घास है, कस के कूड़ा करकट है, लेकिन कुछ एक जगह साफ सुथरी है, जैसे वहां पर घास साफ की गई, पूजा पाठ किया गया है, टोटका किया गया है। यहाँ पर सास से पूछताछ की जाती है, सास बताती है कि बारह नवंबर की साहब बात है, ये बाजार जाती है अपने बच्चों के साथ में, कहती है मुझे कुछ सामान खरीदना है। जब से ये सामान खरीद के लाती है बाजार से, उसमें टोटके का सामान था, सिंदूर था उसमें, चाकू था, कड़ा था, चूड़ी थी, कांस था, नींबू था, बहुत सारी चीजें थी, लौंग थी। उसके बाद का मुझको पता नहीं होता क्या है। ये जो महिला होती है एक तांत्रिक के चक्कर में आ जाती है बिहार में। इसका पति दिल्ली में आनंद लोहा सीधा करने का काम करता है, शटरिंग का काम करता है, मजदूरी करता है। यह यहाँ रहती, खुराफात इसके दिमाग में आती है। ये तांत्रिक के पास गई होती है, शादी के पहले की बात है, और बाद में इसकी शादी हो जाती है, चार बच्चे हो जाते हैं। ये सोचती कि ये सब कुछ तांत्रिक के आशीर्वाद से हुआ है, तांत्रिक से इसने तंत्र क्रिया सीखी थी और अंधविश्वास का जाल अपने दिमाग में भर लिया था, कचरा भर लिया था। इसने अंधविश्वास में आकर अपने बच्चे के ऊपर प्रयोग किया। जब वो जो जंगल में साफ जगह होती जहां पर घास छीली गई थी, वहां देखते पानी भरा होता है, वहां हाथ डाल के खोदा जाता है तो इसके बच्चे का शव मिलता है। पुलिस उस बच्चे के शव को पोस्टमार्टम हाउस भेजती है। डॉक्टर कहते हैं इसमें कलेजा गायब है। अब इससे पूछा जाता कलेजा कहाँ, ये कुछ नहीं बताती। मीडिया के हवाले से खबर आती, हो सकता है ये कलेजा खा गई हो या कुछ भी किया हो, लेकिन पुलिस अभी तक कलेजा नहीं प्राप्त कर सकी उस बच्चे का। उस दिन दोनों किसान अगर हिम्मत जुटाए होते तो ये अपराध ना हो पाता, किसी की जान बच जाती। केवल किसानों के डर की वजह से, अंधविश्वास की वजह से उस बच्चे की जान चली गई। अगर किसान अंधविश्वास भूत प्रेत के चक्कर में नहीं पड़ते, उस जंगल में जाते तो उस बच्चे की जान बचा लेते।
ये अपनी तंत्र क्रिया सिद्ध करने के लिए उस बच्चे की हत्या कर देती है और गाड़ देती है। बार बार कहती है कि तुम लोगों ने मेरी सिद्धियों को भंग किया है, अगर मेरी सिद्धियों को भंग नहीं करते तो बच्चे को मैं जिंदा कर लेती। इस महिला ने रात के उस गांव के चार चक्कर लगाए थे, बाद में मनोज के दरवाजे में आ गई है मनोज को जगाने। मनोज तो जग गया, लेकिन भीड़ भाड़ हो गई, वो डर गया था। फिर पुलिस के द्वारा टीम बनाई जाती है, आसपास के गांव को जागरूक किया जाता है, जिससे लोगों के मन से भ्रांति हटे, अंधविश्वास से दूर रहें। दोस्तों, ये कहानी सुनाने का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, बस आपको अलर्ट करना है कि आपके आसपास जो जुर्म हो रहा है उससे आप होशियार रहें और उस जुर्म के शिकार आप न बने। दोस्तों, कहानी कैसी लगी? कहानी पसंद आई तो वीडियो लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे वीडियो में रिमिक्स करें, ड्यूट करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट कहानी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।